Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए फ्रेंड्स, भूगोल सीरीज दी थी मैंने एक, जिसमें 50 क्वेश्चन दिए थे, आज उसका ये पार्ट टू है। ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है उन लोगों के लिए जो तैयारी कर रहे हैं Ssc के एग्जाम की और Railways की, साथ में स्टेट लेवल के सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण ज्योग्राफी के क्वेश्चन है। तो अच्छे से इस वीडियो को वॉच कीजिए, शुरू से अंत तक अच्छे से वॉच कीजिए। तो पहला क्वेश्चन इसमें देखेंगे, पहला है इसमें, भारत एक वृहद द्वीप था जो ऑस्ट्रेलियाई तट से दूर एक विशाल महासागर में स्थित था। लगभग साढ़े बाईस करोड़ वर्ष पहले टेथिस सागर इसे किस महाद्वीप से अलग करता था? तो एशिया महाद्वीप से अलग करता था। देखिए, हम अगर भूगोल की शुरुआत करते हैं तो पहले वहाँ पे जैसे अभी सब जहाँ पे माउंट एवरेस्ट है वहाँ पे माउंट एवरेस्ट था नहीं, टेथिस सागर था, काफ़ी उत्पत्ति सभी चीज़ें हम जब भूगोल डिस्क्रिप्टिव पढ़ेंगे तो तब आपको समझ में आएगा ये सब चीज़ें, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, लगभग 20 करोड़ वर्ष पहले जब पेंजिया विभक्त हुआ तब भारतीय उपमहाद्वीप ने किस दिशा में खिसकना आरंभ किया? तो उत्तर दिशा की ओर खिसकना आरंभ किया था। नेक्स्ट देखिए, लगभग साढ़े चार से पाँच करोड़ वर्ष पहले भारत एशिया से टकराया और परिणाम स्वरूप किसका उत्थान हुआ था? हिमालय पर्वत का। जो हिमालय सीरीज आपको देख लिया, हिमालय एक नवीन वलित पर्वत है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला देखिए, आज से लगभग चौदह करोड़ वर्ष पहले यह भारतीय उपमहाद्वीप सुदूर दक्षिण में कितने डिग्री दक्षिणी अक्षांश पर स्थित था? तो ये 500 डिग्री दक्षिणी अक्षांश पर स्थित था। नेक्स्ट देखिए, टेथिस सागर किन दो प्लेटों को अलग करता था? तो टेथिस सागर अलग करता था भारतीय प्लेट और यूरेशियाई प्लेट। नेक्स्ट देखिए, तिब्बतीय खंड किस स्थलखंड के करीब था? तो ये एशियाई स्थलखंड के करीब था। नेक्स्ट देखिए, भारतीय प्लेट के एशियाई प्लेट की तरफ प्रवाह के दौरान एक प्रमुख घटना घटी जिसके परिणामस्वरूप लावा प्रवाह से निर्माण हुआ दक्कन ट्रैप का। तो दक्कन ट्रैप जो साउथ में है इसका निर्माण हुआ लावा प्रवाह से। लावा प्रवाह लगभग छह करोड़ वर्ष पहले प्रारंभ हुआ और एक लंबे समय तक जारी रहा। यह उपमहाद्वीप तब भी भूमध्य रेखा के निकट था। लगभग कितने वर्ष पहले और इसके पश्चात हिमालय की उत्पत्ति हुई? तो लगभग चार करोड़ वर्ष पहले वैज्ञानिकों ने माना है कि यह प्रक्रिया शुरू हुई थी और अभी भी जारी है और हिमालय की ऊंचाई लगातार बढ़ रही है, क्योंकि आप अभी भी देखते होंगे एवरेस्ट की ऊंचाई पहले आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर थी, अब वो जाके हो चुकी है आठ हज़ार आठ सौ पचास, ठीक है, तो बढ़ते जा रहे हैं। नेक्स्ट देखिए, भारतीय भुर्ज स्प्रूस व्हाइट विलो में कौन सा एक हिमालय वृक्षों का वनों का वृक्ष नहीं है? तो देखिए हिमालय वनों का वृक्ष नहीं है आबनूस। नेक्स्ट देखिए, मृदा प्रकार एंटीसोल, एंसेप्टिसोल, ऑक्सीसोल, वर्टिसोल में किसमें अन्य की अपेक्षा उच्च मृत्तिका अंश होता है? तो ये होता है वर्टिसोल में। नेक्स्ट देखिए, स्टैक स्थलाकृति का निर्माण निम्नलिखित में से किस प्रक्रम द्वारा होता है? तो सागरीय लहरें जो चलती हैं उनसे निर्माण होता है स्टैक स्थलाकृति का। अगर देखिए, शीतल शीतोष्ण प्रदेश में लकड़ी काटना एक महत्वपूर्ण व्यवसाय क्यों है? क्योंकि देखिए वहाँ पे लकड़ी काटते हैं तो ट्रांसपोर्टेशन जो होता है आसान परिवहन है, वहाँ पर स्लेज गाड़ियों के द्वारा लकड़ियों को खींच के ले जाया जाता है। नेक्स्ट देखिए, चलवासी पशुचारण किन क्षेत्रों में व्यवहार में है? तो चलवासी मतलब घुमंतु, घुमंतु जो पशुचारण पॉपुलर है मौसमी शुष्क क्षेत्रों में। अगर देखिए कुजबास प्रदेश में लोहा इस्पात उद्योग के व्यापारिक रूप से संकेंद्रित होने का कारण क्या है? तो वहाँ पे कोयले की काफ़ी उपलब्धता है। प्रथम सौरमंडल के बारे में विश्व के समक्ष जानकारी प्रस्तुत करने का श्रेय किस विद्वान को जाता है? तो ये काम किया था कॉपरनिकस ने। अगला देखिए, भूगोल को एक अलग अध्ययन शास्त्र के रूप में स्थापित करने का श्रेय निम्न में से किस विद्वान को जाता है? तो ये जाता है हिकेटियस को। अगला देखिए, भूमध्य सागरीय जलवायु निम्न में से किस फसल की कृषि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? तो देखिए, फलों की बागवानी के लिए काफ़ी उपयुक्त है भूमध्य सागरीय जलवायु। अगला देखिए, भारत के दक्षिणी प्रायद्वीप पठार पर मिलने वाली वनस्पतियों पर निम्न में से किस कारक का सर्वाधिक प्रभाव पड़ा है? तो जो वनस्पतियां हैं साउथ की प्रायद्वीपीय पठार की, वहाँ पर वर्षा का सर्वाधिक प्रभाव देखने को मिलता है वनस्पतियों पर। नेक्स्ट देखिए, भारत में नमक की प्राप्ति मुख्य रूप से कहाँ कहाँ से होते हैं, सोर्सेज क्या हैं? तो सागरीय जल, चट्टानी नमक की परतें, झील व मृदा जल ही भारत में नमक की प्राप्ति के प्रमुख स्रोत हैं। अगला देखिए, भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यासी में। संप्रमाय मैदानों का निर्माण नदी की किस अवस्था से होता है? वृद्धावस्था से। कहने का मतलब जो नदी लास्ट मुहाने पे होते हैं वहाँ पे वो संप्राय मैदानों का निर्माण करते हैं, क्योंकि वहाँ पे वेग कम हो जाता है नदियों का, इस वजह से। अगला देखिए, कहाँ का ऊँट भारत भर में प्रसिद्ध है? तो नाचना, जो कि जैसलमेर राजस्थान में स्थित है प्लेस, वहाँ के ऊँट काफ़ी फेमस हैं। नेक्स्ट देखिए, व्यापारिक रूप से मत्स्य पालन के व्यवसाय को किस नाम से जाना जाता है? तो पीसी कल्चर बोला जाता है जब हम व्यापारिक रूप से मत्स्य पालन करते हैं। मैरीकल्चर में किसका उत्पादन किया जाता है? तो मैरीकल्चर में होता है समुद्री जीवों का उत्पादन। अगला देखिए, सेलिबीज सागर किस महासागर में स्थित है? तो देखिए, आर्कटिक महासागर में स्थित है सेलिबीज सागर। आर्कटीय महासागर या उत्तरी ध्रुवीय महासागर पृथ्वी के उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। इसका विस्तार अधिकतर आर्कटिक उत्तर ध्रुवीय क्षेत्र में है। नेक्स्ट देखिए, जानवरों, वनस्पतियों एवं सूक्ष्म जीवों के अवशेष किस प्रकार की चट्टानों में पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं अवसादी चट्टानों में। अगला देखिए, कौन सा बादल अत्यधिक तीव्र वर्षा के लिए उत्तरदायी होता है? तो सबसे ज़्यादा वर्षा के लिए उत्तरदायी वाला जो बादल है वो है वर्षा स्तरीय बादल, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला देखिए, डालमिया दादरी सीमेंट कारखाना किस राज्य में स्थित है? तो डालमिया ग्रुप आपने नाम सुना होगा, सीमेंट कारोबार की काफ़ी बड़ी कंपनी और अदर बिजनेस भी है इनके, तो हरियाणा में स्थित है डालमिया दादरी सीमेंट कारखाना। नेक्स्ट देखिए, कांगड़ा, लाहौल तथा स्पीति घाटियाँ किस हिमालय क्षेत्र में है? तो ये देखिए पंजाब हिमालय क्षेत्र में है, और वैसे लाहौल और स्पीति जो ये पड़ते हैं ये बॉर्डर एरिया है हिमाचल प्रदेश का। अगला देखिए, कांगड़ा नगर जिसका पूरा नाम नगरकोट है, उत्तर भारत में कहाँ पे स्थित है? तो ये हिमाचल प्रदेश के पश्चिमी हिमाचल में, ठीक है, ध्यान रखेंगे, पश्चिमी हिमाचल प्रदेश में है ये कांगड़ा, काफ़ी फेमस है कांगड़ा, आपने नाम भी सुना होगा। अगला देखिए, कांगड़ा नगर हिमालय की तराई के दक्षिणी सिरे पर बसा हुआ है, यहाँ से कौन सी नदी अपवाहित होती है? तो कांगड़ा से होती है ब्यास नदी। काराकोरम पर्वत श्रेणी किस राज्य में स्थित है एवं इसका पूरा नाम क्या था? तो ये जम्मू एवं कश्मीर राज्य में स्थित है और इसका पूरा नाम कृष्णगिरी है। देखिए लास्ट एमसीक्यूज वाली सीरीज में किसी ने ये एक कमेंट किया था कि नंगा पर्वत कहाँ पे है। तो देखिए नंगा पर्वत हिमालय रेंज में ही स्थित एक पर्वत है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। हिमालय, कश्मीर हिमालय में स्थित है नंगा पर्वत, जो कि काराकोरम पर्वत श्रेणी के अंतर्गत ही आता है नंगा पर्वत, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला देखिए, काराकोरम पर्वत श्रेणी भारतीय क्षेत्र के अलावा किस अन्य देश तक फैली हुई है? तो ये पाकिस्तान तक फैली हुई है, ठीक है, पाकिस्तान भूमि को भी लेती है अपने में। अगला देखिए, काराकोरम पर्वत श्रेणी ग्रेनाइट पट्टी सात का विशाल पिंड है। यह किस हिमालय का भाग है जो पामीर की गांठ से निकलकर हिमालय के समानांतर स्थित है? तो ये ट्रांस हिमालय का ही एक भाग है। ट्रांस हिमालय में बात कर रहा हूँ महा हिमालय, ठीक है, उसका ही एक भाग है। अगला देखिए, काराकोरम पर्वत श्रेणी उत्तरी सीमा पामीर पठार तक फैली है एवं दक्षिणी सीमा किन नदियों के बीच फैली है? तो काराकोरम की उत्तरी और दक्षिणी जो दक्षिणी सीमा है वो सिंधु तथा श्योक नदियों के बीच फैली हुई है। अगला देखिए, भारत की सर्वोच्च चोटी का नाम क्या है और इसकी ऊंचाई कितनी है? तो भारत की सबसे ऊंची चोटी है गॉडविन ऑस्टिन, जिसको के टू भी बोला जाता है। इसकी ऊंचाई 8611 मीटर है। इससे ऊंची सिर्फ एक चोटी है माउंट एवरेस्ट, 8850 मीटर, वो नेपाल में स्थित है, ठीक है, माउंट एवरेस्ट। अगला देखिए, सियाचिन, वियाको, बाल्टेरो, हिमस्पर आदि ग्लेशियर किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? तो सियाचिन, देखिए यहाँ पे हमारी फौज रहती है और सबसे ऊंचा ग्लेशियर माना जाता है, बहुत ही दुर्गम है यहाँ पे, ये काराकोरम श्रेणी में आते हैं सभी। अगला देखिए, हिडेन चोटी, ब्रार चोटी, गरसे ब्रूम, गर, गसेर ब्रूम आदि किस पर्वत श्रेणी की चोटियां हैं जहां स्टेपी जैसी मरुस्थलीय दृश्य भूमि महत्वपूर्ण विशेषता है? तो स्टेपी जो घास के मैदान होते हैं, पढ़ा होगा आपने, ये सभी जो चोटियां हैं ये काराकोरम पर्वत श्रेणी की अन्य प्रमुख चोटियां हैं। अगला देखिए, किसी स्थान पर ताप, वर्षा तथा हवा के दबाव की किसी निश्चित समय पर दशा को क्या कहा जाता है? तो ये दशा कहलाता है मौसम। अगला देखिए, पृथ्वी की सतह पर उत्तरी ध्रुव एवं दक्षिणी ध्रुव से समान दूरी पर स्थित उस काल्पनिक रेखा को क्या कहते हैं जो पृथ्वी को उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में बराबर विभाजित करती है? तो ये भूमध्य रेखा कहलाती है। अगला देखिए, भूमध्य रेखा को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो इसे विषुवत रेखा भी बोला जाता है। देखिए अगला क्वेश्चन है, किस रेखा पर वर्ष भर दिन रात बराबर होते हैं? वह इस रेखा के उत्तरी ओर साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश में व दक्षिणी ओर साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश में कौन सी रेखा स्थित होती है? भूमध्य रेखा। तो बात हो रही है उत्तर में हो गई कौन सी? कर्क रेखा, और साउथ में हो गई कौन सी? दक्षिण में मकर रेखा, ठीक है, इसके बीच में हो गई भूमध्य रेखा। अभी जो मैंने अक्षांश और देशांतर रेखा वाला चैप्टर दिया, अगर वो देखेंगे आप तो अच्छे से समझ में आएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा मैं भूगोल वाला, भूगोल की पूरी प्लेलिस्ट की मैं यहाँ पे लिंक दे दूंगा, आप देख लीजिएगा। अगर देखिए, ग्लोब पर कुल अक्षांश रेखाओं की संख्या कितनी है? 180। ग्लोब पर पश्चिम से पूरब की ओर खींची गई उन काल्पनिक रेखाओं को क्या कहते हैं जिन्हें अंश में प्रदर्शित किया गया है? तो ये अक्षांश रेखाएं कहलाती हैं। देख लीजिए अगला क्वेश्चन है, देखिए वास्तव में अक्षांश वह कोण है जो विषुवत रेखा तथा अन्य किसी स्थान के बीच पृथ्वी के केंद्र पर बनता है। विषुवत रेखा को किस अंश की स्थिति में माना जाता है तथा यहाँ से उत्तर और दक्षिण की ओर बढ़ने वाली कोणिक दूरी को विषुवत रेखा को शून्य अंश की स्थिति में तथा उत्तरी अक्षांश एवं दक्षिणी अक्षांश में कोणिक दूरी को दक्षिणी अक्षांश कहते हैं। तो ये सिंपल है, ये आप अभी जो मैं बोल रहा हूँ जो चैप्टर देखेंगे अक्षांश और देशांतर रेखाएं वाला जो मैंने डिस्क्रिप्टिव सेशन दिया है भूगोल का, वो जरूर देखें तब समझ में आएगा, ठीक है।
अगला देखिए, सभी अक्षांश रेखाएं समांतर होती हैं तथा दो अक्षांशों के बीच की दूरी को क्या कहा जाता है? तो ये जोन कहलाता है। इस प्रकार की दो अक्षांशों के मध्य दूरी या एक डिग्री के अंतर पर कितनी का अंतर आता है? तो अक्षांशों के मध्य एक डिग्री की दूरी पे 111 किलोमीटर का अंतर आता है पृथ्वी पे। नेक्स्ट है देखिए, धरातल पर एक डिग्री अक्षांश की दूरी 111 किमी के तुल्य होती है और पृथ्वी के किसी स्थान से सूर्य की ऊंचाई उस स्थान के अक्षांश पर निर्भर करती है। कैसे निर्भर करती है? कि स्थान अक्षांशों पर दोपहर के समय सूर्य ठीक सर के ऊपर रहता है और न्यून अक्षांशों पर क्या होता है, क्षितिज किरणें पड़ जाती हैं उसकी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी के तल पर पड़ने वाली सूर्य की किरणों की गर्मी विभिन्न अक्षांशों पर कैसी होती है? तो अलग अलग अक्षांश में भिन्न भिन्न होगी वो, ठीक है। सूर्य की जो गर्मी है, जो किरणों से हमें गर्मी महसूस होती है, वो अलग अलग होगी अक्षांशों के अकॉर्डिंग। तो देखिए, भूगोल का डिस्क्रिप्टिव सेशन आप लोग जरूर देखें, तब अच्छे से अक्षांश देशांतर आपको समझ में आएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं भूगोल पूरी डिस्क्रिप्टिव प्लेलिस्ट की आपको यहाँ पे लिंक दे दूंगा, तो आप जरूर वो वीडियो देखिएगा। सो फ्रेंड्स, ये हमने पार्ट टू कवर किया भूगोल महत्वपूर्ण पचास प्रश्नों का। कैसा लगा वीडियो लाइक करके कमेंट करके जरूर बताइएगा और अच्छे से अपनी स्टडी कीजिएगा। रेलवे के देखिए एएलपी के एग्जाम शुरू हो चुके हैं, एएलपी वाले अच्छे से मेहनत करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में अच्छे टॉपिक के साथ, तब तक ध्यान रखें अपना। जय हिंद, वंदे मातरम।